कल उसके लिए मतदान होना है चौते दोर के चुराफ से पहले असद दुदी नोवैसी ने भी ममता बैनर जी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है आज तक से एक्स्क्लूसिव बाचीत में उन्होंने ममता को साम प्रदाइक बताया उनसे बात की आज तक संभादाता पॉलमी साहनी आज आज आए माएं म ने इस वाज उमीधवार उतारे हैं पस्टम बंगाल के इलेक्षिन में और कैंपेणिंग के लिए खुद यहाँ पर असा दुदिन वेस्ती है इसापा आए हुए हैं आज आप campaigning के लिए पिछले आपकी campaigning का जो schedule था हो शाद थोड़ा गड़ा गड़ा गया था क्योंकि permission नहीं मिला आपको आज आपने campaigning की किस तरह से महौल को देखते हैं पहले तुम यहीं पूछूँगी कि permission आपको deny कर दिया गया आपको campaigning से रोका गया मुशिताबाद में यह सब चिचोरी हरकते हो रही हैं बट कोई फरकने पड़ता भी तो खिर हम अपने कैंडिर्स का अलाउंस कर दी हैं आज मैं दो कॉंस्टेंसिज में गया था एक उत्तर दिनाजपूर में एक और एक मालदा डिस्ट्रिक में हमारी पबलिक मीटिंग्स रही हैं अच्छा र पर कहना है कि पहले लेफ्ट जहां पर माइनॉरिटी वोट बैंक और मास जाता था फिर त्रिनमूल जो इस वोट बैंक को लेती थी सब्सिक्वेंट एलेवन तुदासन सिक्स्टीन में इन पार्टीज ने कुछ नहीं किया है माइनॉरिटीज के डिवेलप्मेंट के लिए ये मुझे और आपको कहने के जूरती नहीं है सचर कमेटी ने लेफ्ट की तीस साल से ज्यादा जो नहीं हुकूमत की सचर कमेटी ने तो उनके मुँपर तमाचा मारा उनके फाइंडिंग्स के जरीए अब जो रीसंड लेटिस डेटा है ममताब एनरजी के दस साल के सरकार क वो भी तो उनके उनको आइना दिखाता है कि आपने कुछ नहीं किया अब आप बताईए कि 27 फीसद मुसल्मान की आबादी 6 फीसद में हिस्सा नोकरियों में और 37 फीसद जेल में 16% मुसलिम बच्चे बच्चिया स्कूल के बाहर हैं क्यों नहीं पढ़ते हैं स्कूल में इ हाइस्ट यूपी बिहार के बाद बेस्ट बंगॉल को यह डिस्टिंक्शन मिलता है कि यहां पर सबसे ज्यादा मुसल्मान बच्चे आउट ओफ स्कूल हैं या ड्रॉप आउट हैं टैप वाटर के कनेक्शन मुम्ता बढ़नर जी कितने मुसल्मानों को दिये बता दें खोले अरे थटी वन परसंट हाउसवोल्ड जो आपके मुर्शिदाबाद मालडा में एक एक अदमी उनका बाहर काम करता है फिफ्टी परसंट मुसलिम महिला हैं बीडी रोलिंग करती हैं आपने क्या किया बताई ना आप अपने इलेक्शन मैनिफेस्टों में लवज मुस ग्राउंड दे दिया अठारा एंपी उनके जीत गए अब बीजेपी यहां पर पूरा स्टेट जीतना चाहती है तो यह इनकी बहुत बड़ी यह इनकी गलतियों की वज़े से हो रहा है उन्होंने काफी मुसल्मान कैंडिडिट्स दिये हैं कुछ चवालीस कैंडिडिट्स इस इस इलेक्शन में उतारे हैं हाँ तो आप उतारते तो जरूर है मर यह सब बेनामी और यह सब गुंगे होते हैं लोग इनकी यह ज़़े जबान नहीं खोल सकते हैं अगर इसकी मिसाल दे रहा हूँ आपको जब उन इलेक्शन मैनिफेस्टों में यहां के माइनॉरिटी मिनिस्टर से पूछा गया कि भाया इसमें आपने लफ्जे मुसलिम को इस्थमान ले किया तो वो खुद शौक में थे हाई मुझे नहीं मालूम क्यों नहीं किया तो उनको इस खुद नहीं मालूम तो यह सब दिखावे के लिए इनको डाला जाता है तर आज की डेट में सीधा अपील कर रही है मुसल्मानों से कह रही है कि आप अपना वोट युनाइटेड रखे स्प्लिट मत कीजिए यही तो मम्ता बनियर जी की सबसे बड़ी क्रास हिपोक्रिसी और ऑपोचुनिजम है और इनका यह कमुनिल बिहेवि आप उनके भी खायश आते हैं उनके उम्मीदे हैं एस्परेशन्स हैं एंप्लाइमेंट में गॉर्मेंट शेर में स्कूल्स में सिविक कमिनिटीज में आप उनको गाह समझते हैं और फिर आप यह कहते हैं कि युनाइटेड ली मुझे ओड़ दो भाई आप अपने इंडिपेंडेटली ओड़ दो यह यह जो नौटक की कम चला रही है ना मुम्ताब अजर जी इससे तंग है मुसल्मान ना उनका कोई फाइदा हुआ है सिर्फ उनको एक वोट बैंक की तरह ट्रीट किया जाना है मैं देखिए ओड़ बैंक ने मुम्ताब अजर जी और दूसरे सेकुलर पार्टीज ने हमेशा मुसल्मानों को एक यह दिखाया कि आपका ओड़ बैंक और मुसल्मान बड़ा खुश होता है ओड़ बैंक एक वक्त में अपना गोत्र बतारी है चंडी पार्ट करें कें अब आपक मत आपके वोट स्प्लिट करने पर लोग तो ले हुए हैं आप थ्रिनमूल को वोट दीजी। क्यों नहीं कहती है मैजॉरिटी कम्यूनिटी से क्या अपना ओट डिवाइड मत करिये। क्यों नहीं कहती हूं मम्ताबनर जी कौन रोक रहा है उनको क्या उनके कोई सर पे बंदोख लगा दिया है और किस बुनियात पर हूं माइनर्टी से कह रही है कि अपना ओट डिवाइड मत होने दो वरना इन प्यार एनर्सी पार्लिमेंट में मैं आपको बता रहा हूं कि जब मैं डिविजन पूछा वोटिंग क्या मुझे मेरे को सिर्फ ची ओट मिले मम्ताबनर जी के कौंगरेस के लोग वोट नहीं दिये क्यों नहीं दिये ये तो बंगाल का लेक्शन नहीं था लोक सभा में ट्रिपल तलाख का बिल आया आप वक आउट करते हैं मैं डिविजन प लग़ आए कि अँडिये और नहीं ये ओर बैंक है हमारा वाप हमारा साथ मत चोड़िए आपने क्या किया मुसल्मानों के लिए मम्ता बंजर जी को मैं चैलेंज करूँ चले रिपोर्ट काट दीजिए आपने क्या किया बताईए कौन सा आपने स्कूल कितने स्कूल खोले two thousand find it क्यों है बताए ना इन सवालों का जवाब दे अब जब हम ये सवाल कर रहे हैं तो ममताब एनरजी बोकल हाट का शिकार हो जाती है match fixing का इल्साम आप उन पे लगा रहे हैं वो भी आप पे लगा रही है क्या रही है आपने match fixing कर रखिये बीजेपी के साथ देखिये मैं सिर्फ छे सीट लड़ रहा हूँ कौन सा match fixing करेंगे मेरे से मैं तो सिर्फ छे सीट लड़ रहा हूँ आपने तो बीजेपी के साथ पावर शेयर किया आपने नरेंदर मोडी के खलाब जब मोशन आया था पार्लिमेंट में एपरिल 32 2002 को आपने उसका साथ दिया आप फिर मिनिस्टर बनी मैं विटनेस हूँ पार्लिमेंट में उस दिन लोग सवा में जब ममता बनर जी ने डिप्टी स्पीकर जो अकाली दल के से थे डिप्टी स्पीकर उनके टेबल पर जाकर आपने अन पार्लिमेंट तरीकर ठिक कर गा किया इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है बंगला देशी आ को कि 99% मैं उनके बतीजे को जिसको भाइपो को दे दूँगा वन पसंट अपनी लिए रख लूँगा बताइए कहा है बताइए अगर कुछ है तो बताइए मैं 99% देने तयारों को ले लीजी आप रख लीजिए चलिए 1% मैं रखता हूं उल्ठा तो आपने पर्मिशन नह के बाद साथ जर्मनी में रहे वो अद्मी नेताजी सुबासें दर्बोस के साथ जर्मनी से एशिया में सब्मरीन में और वही शख्स जो मेरे शहर से आता है जिसने जहिन कनारा दिया था आप सब को गाली दे रहे हैं अच्छा ममत्य बनियर जी ये भूल रही है कि जब नं कोई ने गया मैं गया और मेरे साथ अब्दुलवाब अभी जो राजसवा में मुस्लिम लिख के हैं कि आप पूछिए उनको आपको मालूम एरपोर्ट पर को ना आकर रिसीव किया तो हमको सुवेंदो सुवेंदो हमको नंदी गराम लेकर गया और जब वाप और जब हम ज साथ सेंटरलाल मिल के बोली के थैंक यू ओनली यू अब्दुलवाब केम नोबडी केम अम बीटी हो गए तो खैर इनका चलता है बोलने जीए मुरे को आदत हो चुकी है इस तरह की बाते सुनने की मुरे को फोई फरखने पड़ता इस से Do you have any regrets कि ISF के साथ alliance नहीं हो पाया? मैंज एक बादे कि नहीं हो जासा चुकु पर तो खरा के बात कि बात्रों कि लिए करेंजिक की बात्राइश मुरी को थैयंस चैन को सोर्ता हैं Bis म why यंजव आखने रिएल ईग्टी इस क clog आनें से wzजूंत। But in my opinion, there is no difference between Mamata Banerji and Aranda Mordi. They are two sides of one coin. One says that I am Hindu nationalist, other says I am a Hindu Brahman. Now, what does that, both these statements, what does that convey to the people of West Bengal? You know, where you have 27% Muslims, 22% Dalits who are not part of the Varna system. This clearly shows what sort of exclusive or inclusive politics is being practiced in West Bengal. What sort of polarization is happening and who is catering to the majority votes? How everyone is catering to tell the West Bengal electorate that we are a better Hindu than this party leader or that party leader? Okay, just one final question. What next? UP? Yes, definitely. You know, UP, after these elections, I will be giving more time to UP. Five years ago, we contested in UP. But within, in this last four years, we have really worked hard on the ground. And I am sure that next time around, we will be having our candidates will, inshallah, will become, will be elected by the people of UP as MLAs. And that is the, that is the main battle, you know, that is the main effort which we have to put in after these elections. So, I am sure with, we have an alliance with Mr. Om Prakash, Rajabhar, we are part of, as of now, we are part of that Bhaagidari Sankalp Murcha. And we will, we will work more hard than in UP. Thank you so much. Namaskar, I am Anjana Om Kashyap. Now we hope this video will be liked to you. For the latest news, you are watching today. And don't forget to like this video, like, share and subscribe. Don't forget to like this video.